और बटन मिल जाता है आपको, और वॉल्यूम ए वॉल्यूम बी दोनों चैनल का एक एक वॉल्यूम मिल जाता है कंट्रोल करने के लिए माइक। के बाद आपको देखिए चैनल ए और चैनल बी का सिलेक्ट फ्रीक्वेंसी करने के लिए माइक सेट करने के लिए।
हेलो नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आज आपका फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं studio master का XR-80 Mic, जो हम XR 40 Mic अपने चैनल में आपको दिखाए थे, उसी का नया वर्जन है XR 80। तो आज इसका हम Unboxing करेंगे, Full Review देंगे और इसका पूरे डिटेल्स में बताएंगे क्या क्या इसमें है, कैसे ये माइक ऑपरेट होता है, पूरा डिटेल्स आज देने वाले हैं। तो हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के भी दबा दीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों देख सकते हैं XR 80 series studio master का professional dual UHF wireless microphone है। देखिए इसमें 80 प्लस सिलेक्टेबल चैनल है। UHF operating frequency range 583 से 683 मेगाहर्ट्ज तक काम करेगा वो। उतना के अंदर आप किसी भी माइक को सिलेक्ट कर सकते हैं सिलेक्ट बटन से। चलिए हम इसको Unboxing कर लेते हैं। पहले हम इसे प्लास्टिक से बाहर पहले ही निकाल के रखे हैं, ज़्यादा बड़ा वीडियो होने के कारण। देख सकते हैं इसका प्राइस कितना है। देखिए एक्स, XR 80 series में तीन मॉडल आते हैं, जो कि सबसे ऊपर वाला ये मॉडल है। तो हम इसका Unboxing करते हैं अभी। देखिए प्लास्टिक सब निकाल लिए हैं डायरेक्ट। इसमें आपको एक मोनो केबल मिल जाता है और चार बैटरी रहते हैं, वो दोनों हम वो यूज कर लिए हैं और केबल निकाल कर रखा हुआ है। तो देख सकते हैं दोस्तों, जिस तरह से XR 40 series वाला माइक रहता है उसी तरह XR 80 series का भी माइक है। दोनों माइक नीचे में कलर में है, दोनों में। इसको भी उसी तरह से चलाने वाला है। इसमें पावर ऑफ करने के लिए आपको लॉन्ग प्रेस करना पड़ता है, मतलब कुछ देर तक आपको प्रेस करना पड़ेगा, उसके बाद पावर ऑफ होगा इसका। और इसमें भी आपको पेंसिल बैटरी ही लगेगा जैसे उसमें लगता था।
देख सकते हैं दोस्तों, पेंसिल बैटरी लग, लगेगा इसमें भी। दो पेंसिल बैटरी लगने वाला है इस माइक में। चलिए इसे बंद कर देते हैं। ये इसका कुछ सीरियल नंबर है, सब कुछ दिया हुआ है अंदर में। सेकेंड माइक भी उसी तरह से है। दोनों माइक एक ही तरह, नीचे बस कलर चेंजिंग रहता है माइक पहचानने के लिए। और इसका चार्जर देख सकते हैं दोस्तों, चार्जर का केबल एक डेढ़ मीटर के आसपास रहता है दोस्तों इसका। देख सकते हैं चार्जर। अब आती है सबसे मेन, आपको दिखाते हैं रिसीवर। तो इसका सामने से लुक देख सकते हैं, studio master XR-80 receiver लिखा हुआ है। चैनल ए चैनल बी दोनों अलग अलग है। देखिए सबसे पहले देखिए पावर बटन एक मिल जाता है आपको, और वॉल्यूम ए वॉल्यूम बी दोनों चैनल का एक एक वॉल्यूम मिल जाता है कंट्रोल करने के लिए माइक। और उसके बाद आपको देखिए चैनल ए और चैनल बी का सिलेक्ट फ्रीक्वेंसी करने के लिए, माइक सेट करने के लिए आपको बटन मिल जाते हैं। आप जिस फ्रीक्वेंसी पे माइक सेट करना चाहते हैं आप फ्रीक्वेंसी सेट करके सेट बटन पे क्लिक करके आप माइक सेट कर सकते हैं। और पीछे का लुक दिखाते हैं आपको। दोनों चैनल का एक एक एंटीना मिल जाता है जो फिक्स है, ये बड़ा करने वाला नहीं है। और दोनों साइड हाई पिन है जो कि आपको एक एक का आउटपुट निकालने के लिए एक एक माइक का। और देखिए मोनो के लिए एक ठो पतला वाला जैक दिया हुआ है और चार्जिंग के लिए दिया हुआ है। तो इस माइक में दोस्तों इतना ही था। वीडियो कैसा लगा दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को भी दबा दीजिए। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।